एक बार गुरु नानक देव जी अपने शिष्य भाई मर्दाना के साथ सैदपुर गांव में गए। वहां उन्होंने एक गरीब लेकिन ईमानदार आदमी भाई लालो के घर रुकने का निर्णय किया। भाई लालो एक मेहनती बढ़ई थे और ईमानदारी से अपनी रोजी रोटी कमाते थे। गुरु नानक जी के गांव में आने की खबर सुनकर मलिक भागो, जो गांव का एक अमीर और लालची जमींदार था, ने गुरुजी को अपने घर भोजन पर आमंत्रित किया। गुरु नानक जी ने उसका निमंत्रण ठुकरा दिया और भाई लालो के घर ही रहना पसंद किया। इससे मलिक भागो बहुत नाराज हो गया। मलिक भागो ने गुरु नानक जी को अपने घर बुलाया और उनसे पूछा, आपने मेरे घर का भोजन क्यों नहीं स्वीकारा और एक गरीब के घर भोजन करना क्यों पसंद किया? गुरु नानक जी ने दोनों के भोजन का परीक्षण करने के लिए एक अद्भुत उदाहरण प्रस्तुत किया। उन्होंने भाई लालो के भोजन को एक हाथ में और मलिक भागो के भोजन को दूसरे हाथ में लिया। जैसे ही उन्होंने भोजन को दबाया, भाई लालो के भोजन से दूध और मलिक भागो के भोजन से खून टपकने लगा। गुरु नानक जी ने कहा, भाई लालो का भोजन ईमानदारी और मेहनत की कमाई से बना है, इसलिए इसमें दूध जैसी पवित्रता है, जबकि तुम्हारा भोजन लालच और दूसरों के शोषण से कमाए धन से बना है, इसलिए इसमें खून की तरह पाप भरा है। यह कहानी हमें सिखाती है कि ईमानदारी और मेहनत से कमाई गई रोटी ही सच्ची और पवित्र होती है, जबकि दूसरों के शोषण से कमाया गया धन पापपूर्ण होता है।